Hello everyone, welcome to for आपके स्टडी एजुकेशन। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बिहार दरोगा मेंस एग्जाम से मॉक टेस्ट थ्री, जिसमें पचास प्रश्न हैं। फ्रेंड्स, ये सारे प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाले हैं आपके एग्जाम के लिए। और फ्रेंड्स, मैंने ये सारे प्रश्न इजी टू मॉडरेट लेवल ही रखे हैं जो B P S S C pattern पे आधारित है। और फ्रेंड्स, अगर आपने अब तक मॉक टेस्ट वन और मॉक टेस्ट टू वाली वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ पहले आप उस वीडियो को देख लें। उसकी लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, या फिर चाहो तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जा कर के भी उस चैनल उस वीडियो को देख सकते हो। सो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस वीडियो का फ्री में पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं या मेरे द्वारा बनाए किसी भी वीडियो का फ्री में पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। आपको टेलीग्राम ऐप में सर्च करना होगा फॉर आपकी study education and you can join. Okay, so friends, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनुज और आप देख रहे हैं फॉर आपकी स्टडी एजुकेशन, जुनून आपकी जीत हमारी। सो, आज का पहला प्रश्न है, प्रधानमंत्री कार्यालय पी एम ओ के बारे में कौन सा कथन असत्य है? तो फ्रेंड्स, यह संवैधानिक संस्था है, ये बिल्कुल गलत है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A. Friends, P M O office जो है वो यह एक प्रधानमंत्री के लिए कार्य कर्मचारी एजेंसी है, ये बिल्कुल सही है। इस इसे एक विभाग की स्थिति दी गई है, ये भी बिल्कुल सही है। इसके अंतर्गत कोई संलग्न और अधीनस्थ अधीनस्थ कार्यालय नहीं है, तो ये भी बात सही है, परंतु यह एक संवैधानिक संस्था है, ये बिल्कुल गलत है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में नहीं है? तो फ्रेंड्स, भा, भारत की आठवीं अनुसूची में फारसी भाषा नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए। फ्रेंड्स, भारतीय संविधान में आठवीं अनुसूची में आठवीं अनुसूची की भाषा में टोटल बाईस भाषा है। ओके, सो चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, उपराष्ट्रपति जो हट उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव किसमें पेश किया जा सकता है? तो उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव केवल राज्यसभा में ही पेश किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। फ्रेंड्स, उपराष्ट्रपति जो है वो राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं, तो इसलिए उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए सिर्फ और सिर्फ केवल और केवल राज्यसभा में ही प्रस्ताव पेश किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, पंद्रह सौ छिहत्तर का वर्ष किस युद्ध के लिए प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स, पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A. Okay friends, Tarain का युद्ध ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था और पानीपत का द्वितीय युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुआ था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य भारतीय जंगली गधा अभ्यारण्य है। ओके, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी। फ्रेंड्स, भारतीय जंगली गद्दा गधा अभ्यारण्य ये जो है मध्य प्रदेश में स्थित है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, बाघ संरक्षण पर दो हज़ार नौ में पहली बार सरकारी मीटिंग कहाँ हुई? तो बाघ संरक्षण पर संरक्षण पे दो हज़ार नौ में पहली बार मीटिंग नेपाल की राजधानी काठमांडू में की गई। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन है? तो विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य महाभारत है। ओके, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B. Friends, Mahabharat Ved Vyas ji के द्वारा लिखा हुआ है, मतलब इसकी रचयिता वेद व्यास है और रामायण का रचयिता रामचरित्र सॉरी महर्षि वाल्मीकि हैं। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, इक्ता प्रथा का अंत किसने किया? तो फ्रेंड्स, इक्ता प्रथा का अंत अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए। फ्रेंड्स, इक्ता प्रथा की शुरुआत इल्तुतमिश के द्वारा किया गया था। इसमें सैनिकों को पेमेंट की बजाय उनको ज़मीन दिया जाता था सैनिक में भर्ती होने की बजाय। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, चंगेज़ खान का समकालीन कौन था? तो फ्रेंड्स, चंगेज़ खान का समकालीन था इल्तुतमिश। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए। फ्रेंड्स, समकालीन का अर्थ होता है समान काल में। तो जिस समय चंगेज़ खान मंगोल का राजा बना था उसी टाइम पे इल्तुतमिश इल्तुतमिश भी राजा था इंडिया में। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के दौरान भारत का गवर्नर जनरल था लॉर्ड कैनिंग। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, मुस्लिम लीग के किस अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना ने बांटो और छोड़ो का नारा दिया था? तो मुस्लिम लीग के कराची अधिवे लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ चालीस में बांटो और छोड़ो का नारा दिया था मोहम्मद अली जिन्ना ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, साबरमती आश्रम की स्थापना महात्मा गांधी ने कब की थी? तो फ्रेंड्स, साबरमती आश्रम की स्थापना महात्मा गांधी ने उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में की थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। फ्रेंड्स, नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से हमेशा के लिए इंडिया वापस आए थे और आते ही उन्होंने साबरमती आश्रम की स्थापना करी। फ्रेंड्स, नौ जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस भी मनाया जाता है, तो आप ये भी याद रखना, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस आध्यात्मिक गुरु का बचपन का नाम गधा गदाधर चट्टोपाध्याय था चट्टोपाध्याय था?
तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है रामकृष्ण परमहंस। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। फ्रेंड्स, रामकृष्ण परमहंस को गदाधर चट्टोपाध्याय भी कहते थे बचपन में इनको, तो आपको ये याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किस नृत्य को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने गरीबी गरीबों की कथकली कहा था? तो फ्रेंड्स, ओटामथुलाल एक नृत्य है, इसको पंडित जवाहरलाल नेहरू ने गरीबों की कथकली कहा था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A. Okay friends, Ottamthullal जो है ये केरल की एक नृत्य है और कथकली भी एक केरल का ही नृत्य है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय कबीर सम्मान किस प्रदेश की सरकार के द्वारा दिया जाता है? तो राष्ट्रीय कबीर सम्मान मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा दिया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा मंदिर कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा मंदिर है रंगा रंगनाथ स्वामी मंदिर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A. Friends, Angkor Wat मंदिर दुनिया का सबसे बड़ा मंदिर है जो कि अंकोर वाट कंबोडिया में स्थित है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विकल्पों का अवलोकन कीजिए। पाइराइट, जिप्सम, जैविक खाद। मृदा को क्षारीय बनाने के लिए उपरोक्त में किसका उपयोग किया जाता है? तो मृदा को क्षारीय बनाने के लिए उपरोक्त तीनों में तीनों को यूज किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C, one two and three. Okay, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? तो फ्रेंड्स, विश्व का सबसे शुष्क स्थान है अटाकामा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। फ्रेंड्स, शुष्क का मतलब होता है ठंडा, यानी कि विश्व में सबसे ज़्यादा ठंडा स्थान कौन सा है? तो सही आंसर होगा अटाकामा। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, अन्य क्षेत्रों की तुलना में किस क्षेत्र में दिन और रात के तापमान में सर्वाधिक अंतर होते हैं? तो फ्रेंड्स, उष्णकटिबंधीय मरुस्थल में दिन और रात के तापमान में सर्वाधिक अंतर होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। फ्रेंड्स, किसी भी मरुस्थल में जितना जल्दी वो मरुस्थल गर्म होता है उतना ही जल्दी वो ठंड भी हो जाता है। इसके वजह से रात में जितना ज़्यादा वो ठंड होता है, दिन में उतना जल्दी वो गर्म होने की वजह से सबसे ज़्यादा तापमान में अंतर हो जाता है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, बखान कॉरिडोर किन दो देशों के बीच थल सीमा का निर्माण करता है? तो बखान कॉरिडोर अफगानिस्तान और चीन के चीन के बीच सीमा का निर्माण करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, जोहोर जलडमरू किन दो देशों को अलग करता है? तो जोहोर जलडमरू सिंगापुर व मलेशिया को अलग करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी।
सो चलिए फ्रेंड्स आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, कलिमंजारो पर्वत किस देश में स्थित है? तो कलिमंजारो पर्वत जो है तंजानिया देश में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। फ्रेंड्स तंजानिया जो है वो साउथ अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, जिला और वहाँ के प्रसिद्ध खाने में कौन सा मिलान गलत है? आपको गलत मिलान चुन चुनना है, जहाँ खाद्य कुछ खाद्य सामग्री है वो जिला है, उससे कौन सा खाद्य सामग्री कौन सा जिला से मैच नहीं करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है बिहिया की पूड़ी मुजफ्फरपुर। ये बिल्कुल गलत है फ्रेंड्स। बिहिया की पूड़ी जो है वो भोजपुर के भोजपुर जिला का मुख्य खाद्यान्न है, प्रसिद्ध खाद्यान्न है। ओके, वहीं सुर्खी धान चिवड़ा जो है वो भागलपुर का प्रसिद्ध खान है। सोहन पपड़ी जो है वो बक्सर का प्रसिद्ध खाने है। खुरमा जो है उदवंत नगर के प्रसिद्ध खाने में आता है। ओके, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, बिहार में चावल विकास और अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो बिहार में विकास चावल विकास और अनुसंधान संस्था है आरा भोजपुर में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, बिहार में किस बैंक की सर्वप्रथम स्थापना की गई थी? तो बिहार में फ्रेंड्स सर्वप्रथम इलाहाबाद बैंक की स्थापना की गई थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, एग्रीकल्चर शॉट किस खेल से संबंधित है? तो फ्रेंड्स एग्रीकल्चर शॉट क्रिकेट खेल से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय गणित दिवस बाईस दिसंबर को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे पहले घटी थी? तो सही आंसर है मार्कोनी ने प्रथम बेतार सिग्नल भेजा था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। फ्रेंड्स मार्कोनी जो थे वो सबसे पहली बार सिग्नल को भेजा था, ये घटना सबसे पहली हुई थी वहाँ पे, ठीक है। और फ्रेंड्स मार्कोनी है वो रेडियो के आविष्कारक भी हैं, तो आपको ये भी याद रखना, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, इनसेट टू ई कहाँ से प्रमोचित किया गया था? तो फ्रेंड्स इनसेट टू ई कोरू से प्रक्षेपित किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B. Okay friends, Sriharikota India में स्थित है, जहां से विमान को प्रक्षेपित किया जाता है, सैटेलाइट को प्रक्षेपित किया जाता है। परंतु एक कंडीशन है कि अगर फ्रेंड्स अगर पाँच हज़ार के जी से अगर ऊपर की कोई सैटेलाइट है तो उसको हम इंडिया से नहीं कर प्रक्षेपित करके कोरू से प्रक्षेपित करते हैं। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसे भारतीय मिसाइल प्रौद्योगिकी का पिता कहा जाता है? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का सही आंसर है डॉक्टर होमी भाभा। ओके, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option D. Friends A P J Abdul Kalam को मिसाइल मैन भी कहा जाता है, तो आपको ये भी याद रखना है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, ऑटोमोबाइल वाहनों द्वारा निष्कासित मुख्य नुकसानदेह गैस जिससे वायु प्रदूषण होता है निम्नलिखित में से कौन सी है? तो फ्रेंड्स कार्बन मोनोऑक्साइड है, एक महत्वपूर्ण गैस है जो वायु प्रदूषण के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। ओके, ये ऑटोमोबाइल से निष्कासित होने वाला एक गैस है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A carbon monoxide. Friends carbon dioxide के द्वारा भी प्रदूषण होता है वायु का, परंतु बहुत ही कम होता है as compare to carbon monoxide. Okay, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत की पृथ्वी से पृथ्वी पर मार करने वाली पहली सफलतापूर्वक विकसित देशज मिसाइल कौन सी है? तो फ्रेंड्स पृथ्वी से पृथ्वी पर मार करने वाली पहली सफलतापूर्वक विकसित मिसाइल है पृथ्वी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। फ्रेंड्स पृथ्वी से पृथ्वी मार करने वाली जितनी भी मिसाइल है उसकी क्रम को याद रखने के लिए फ्रेंड्स आपको आपके लिए मैंने एक ट्रिक बनाया है, पटना। आपको सिर्फ ये याद रखना है पटना। पटना से आप आसानी से पृथ्वी से पृथ्वी पर मार करने वाले जितने भी मिसाइल है उनको याद रख पाएंगे। तो इसमें पी से होता है पृथ्वी, ए से होता है आकाश, टी से त्रिशूल, एन से नाग और ए से अग्नि। फ्रेंड्स अभी वर्तमान में अग्नि का सीरीज चल रहा है, तो आप ये भी याद रख सकते हैं। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, अल्फ्रेड नोबेल को नोबेल पुरस्कार वितरण हेतु एक निधि स्थापित करने के लिए धनराशि किस आविष्कार से मिली थी? तो फ्रेंड्स इनको डायनामाइट खो, की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। फ्रेंड्स जो धनराशि डायनामाइट खोज में नोबेल पुरस्कार में मिला उससे उन्होंने एक नोबेल पुरस्कार की नींव रखी। तो फ्रेंड्स नोबेल पुरस्कार प्रत्येक वर्ष दस दिसंबर को दी जाती है। ओके, अल्फ्रेड नोबेल के याद में। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से वह धातु कौन सी है जो पानी को अत्यधिक प्रदूषित करती है? तो फ्रेंड्स आर्सेनिक वह पदार्थ है जो पानी को अत्यधिक प्रदूषित करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए। ओके, सो चलिए फ्रेंड्स आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, फाइव जी स्पेक्ट्रम में प्रयुक्त जी अक्षर का क्या क्या घोषित करता है? मतलब जी अक्षर का क्या मीनिंग होता है? तो जी अक्षर का मीनिंग होता है जनरेशन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, शरीर की कैलोरी अवस्था गर्मी गर्मी की अपेक्षा सर्दियों में बढ़ जाती है क्योंकि अधिक कैलोरी आवश्यक होती है। तो फ्रेंड्स शरीर का ताप बनाए रखने के लिए अधिक कैलोरी हमें चाहिए ठंडे के दिनों में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, तंबाकू का धुआं स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है क्योंकि उसमें होता है। तो फ्रेंड्स तंबाकू की धुआं में निकोटीन होता है जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, रात को पेड़ के नीचे सोने की सलाह नहीं दी जाती है क्योंकि तब इसमें। तो फ्रेंड्स रात के समय में कार्बन डाइऑक्साइड का मोचन होता है पेड़ के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। फ्रेंड्स पेड़ हमेशा वैसे तो कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं, परंतु रात में ये उल्टा होता है, इसलिए पेड़ के नीचे नहीं सोना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, मानव रक्तदान के लिए कौन सा रक्त समूह सर्वात्रिक दाता होता है? तो फ्रेंड्स ओ समूह वो सर्वत्रिक दाता होता है, यानी कि यूनिवर्सल डोनर होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। वहीं ए बी जो समूह है वो यूनिवर्सल एक्सेप्टर होता है, यानी कि ये किसी भी समूह से ब्लड को ले सकता है। वहीं ओ समूह यूनिवर्सल डोनर होता है, किसी भी समूह को दे सकता है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, ल्यूकोमिया एक प्रकार का कैंसर है जिसमें असाधारण बढ़ोतरी होती है। तो फ्रेंड्स ल्यूकोमिया में श्वेत रक्त कोशिकाओं की संख्या में बढ़ोतरी हो जाती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम कब पारित किया गया? तो न्यूनतम मजदूरी अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में पारित किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, नेशनल ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क निम्नलिखित में से किसके लिए ब्रॉड ब्रॉडबैंड ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी प्रदान करेगा? तो नेशनल ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क ग्राम पंचायत में ब्रॉडबैंड ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी को प्रदान करेगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पर ध्यान दीजिए, कृषि, छोटे पैमाने के उद्योग, कॉटेज और गांव उद्योग, शहरी हस्तलिपि उद्योग। तो बताना आपको नाबार्ड की स्थापना बारह जुलाई उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी को उपरोक्त में किससे कर्ज देने के लिए किया गया था? तो फ्रेंड्स नाबार्ड जो है वो कृषि, छोटे पैमाने के उद्योग, कॉटेज और गांव उद्योग, इन सबको कृषि लोन प्रदान करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C one two three. Okay, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना उस गांव में लागू की जाती है जिसकी जनसंख्या निम्नलिखित में से अधिक होती है। तो जिस भी गांव की जनसंख्या पाँच सौ से अधिक है उस गांव में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना लागू हो जाएगी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, हरित क्रांति का पिता किसे कहा जाता है? तो हरित क्रांति का पिता नॉर्मन बारलोग को कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। फ्रेंड्स, हरित क्रांति का पिता ये तो दुनिया में है, वर्ल्ड लेवल पे है। अगर इंडिया में बात करें तो इंडिया में हरित क्रांति का पिता कहे जाते हैं डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। तो आपको ये भी याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है एन एच फोर्टी फोर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A. Friends, N H forty four को पहले एन एच सेवन भी कहा जाता था और ये जम्मू कश्मीर के श्रीनगर से इन तमिलनाडु के कन्याकुमारी तक ये रास्ता फैला हुआ है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक राज्य है कर्नाटक। ओके, और दुनिया का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक राज्य है ब्राज़ील। तो आपको ये भी याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, चुकची चुकची सागर कहाँ स्थित है? तो चुकची सागर आर्कटिक महासागर में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, साइमन कमीशन किस वायसराय के कार्यकाल के दौरान भारत आया था? तो साइमन कमीशन लॉर्ड इरविन के कार्यकाल के समय भारत आया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर हरित पुस्तिका जारी की थी? तो फ्रेंड्स, महात्मा गांधी ने राजकोट में हरित पुस्तिका जारी की थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। फ्रेंड्स, हरित पुस्तिका अंग्रेजों के खिलाफ उन्होंने एक पुस्तिका जारी की थी जो राजकोट गुजरात से जारी किया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C. Okay, so friends, thanks for watching this video and as usual may God bless you. Thanks.